गर्मियों में बालों में तेल लगाना मतलब एक मुसीबत हो जाती है और बाल हमारे इतने ज़्यादा चिपचिपे हो जाते हैं कि क्या ही बोले, उसकी वजह से हमारे बालों में पसीना भी बहुत आता है। गर्मी में ऐसी दिक्कतें आपको भी होती होंगी, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ में एक ऐसी रेमेडी शेयर किया जाए। इसके इस्तेमाल से आपके बालों में ऑयलिंग की गुडनेस भी आपको मिलेगी और आपके बालों को नरिशमेंट भी मिलेगी। साथ ही साथ आपके बाल जड़ों से मजबूत होंगे ही और आपके बालों का झड़ना भी रुकेगा। इस रेमेडी को बनाने के लिए बहुत ही आसान से इंग्रेडिएंट्स मैं बताने वाली हूँ जो कि आपके घर पर हर वक्त अवेलेबल होते हैं और आप इस रेमेडी को ऑयलिंग की जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Please Susbcribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। सबसे पहला और मोस्ट पावरफुल इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पर ले रही हूँ वो है एलोवेरा जेल। मार्केट वाला एलोवेरा जेल मैंने यहाँ पे लिया है। आपको ऐसा एलोवेरा जेल ढूंढ करके लेना है जो कि हंड्रेड परसेंट प्योर हो। बहुत सारी अच्छी अच्छी कंपनीज़ के एलोवेरा जेल मार्केट में अवेलेबल है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच एलोवेरा जेल। दोस्तों, एलोवेरा जेल हमारे स्किन के लिए तो फ़ायदेमंद होता ही है, हमारे सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद होता है और तो और उससे कई गुना ज़्यादा ही हमारे बालों के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। यदि आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो एलोवेरा जेल का इस्तेमाल आप ज़रूर करें, आपके बालों का झड़ना रुक जाएगा। एलोवेरा जेल में विटामिन ए होता है, बीटा कैरोटीन होता है, सी विटामिन सी और ई होता है, जो कि हमारे बालों के लिए बेहद ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें ढेर सारा एंटीऑक्सीडेंट्स भी होता है। इसके बाद जो अगला इंग्रेडिएंट हम इसमें मिलाएंगे वो है कैस्टर ऑयल, यानी कि अरंडी का तेल। एक चम्मच एलोवेरा जेल में एक चम्मच कैस्टर ऑयल आपको मिलाना है। दोस्तों, अरंडी का तेल ना केवल आपके बालों को झड़ने से रोकता है, बल्कि आपके बालों को ये घना भी बनाता है। अब तीसरा इंग्रेडिएंट जो हम इसमें मिलाएंगे वो है विटामिन ई की दो कैप्सूल। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। ये भी हमारे हेल्थ के लिए, हमारे स्किन के लिए और हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। स्पेशली मैं बोलूँगी विटामिन ई ऑयल ही हमारा हीरो इंग्रेडिएंट है इस रेमेडी के लिए। विटामिन ई ऑयल हमारे बालों को दो गुना तेज़ी से बढ़ाने का काम करता है। ये हमारे कमज़ोर बालों को पोषक तत्व प्रदान करता है और साथ ही हमारे बालों को सेहतमंद रखता है। ये हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद होने से रोकता है। साथ ही साथ ये ऑयल हमारे बालों को काला, घना, लंबा और चमकदार बनाने में हमारी मदद करता है। इसके बाद एक फ़ाइनल इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करने वाले हैं दोस्तों, जो कि आपका कोई भी फेवरेट ऑयल जो आप यूज़ करते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे एक चम्मच नारियल का तेल डाल रही हूँ दोस्तों, जो कि हर किसी घर पे मोस्टली अवेलेबल होता ही है। आप नारियल के तेल की जगह पे ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बादाम के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सरसों का तेल भी इसमें मिला सकते हैं। तो जो भी ऑयल आप इस्तेमाल करते हैं वो आप एक चम्मच इसमें मिला लीजिए। सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लें।
इसमें हमने एलोवेरा जेल मिलाया जिसके कारण ये हमारे बालों पर ज़्यादा चिपचिपा नहीं होता। अब देखिए रेमेडी जो है हमारे बालों पर लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है। दोस्तों, आपको इस रेमेडी को अपने बालों पर लगाना है ना, बाल धोने के दो घंटे पहले। दो घंटे तक इसे अपने बालों पर लगे रहने दें। उसके बाद जिस भी शैम्पू से आप अपने बाल धोते हैं उस शैम्पू से आप अपने बालों को वॉश कर लीजिए। इससे होगा ये कि आपको आपके बालों पर ऑयलिंग की गुडनेस भी मिल जाएगी, साथ ही आपके बाल चिपचिपे नज़र नहीं आएंगे, आपको पसीना भी नहीं आएगा, साथ ही आपके बालों को नरिशमेंट भी मिलेगी। जब भी आपको बाल धोना हो ऐसा हमेशा आप करें इन गर्मियों में खास करके, इससे आपको बिल्कुल भी आपके बाल चिपचिपे नहीं लगेंगे। दोस्तों, आप मेरे इस वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, आपका नाम, आपकी जगह का नाम, ताकि अगली वीडियो में मैं अपनी वीडियो देखने के लिए आपको thanks बोल सकूँ। मेरे पिछले वीडियोस में प्यार देने के लिए मैं thank you बोलना चाहूँगी किरण मुक्तसर जी को जो कि पंजाब से हैं, शालिनी भट्टाचार्य जी को जो कि कोलकाता से हैं, साक्षी यादव जी को भी thank you बोलना चाहूँगी। Thank you guys for watching my video and commenting. दोस्तों, हफ्ते में दो से तीन बार इस रेमेडी को आप ज़रूर लगाएं। ये रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आपकी hair growth जो है दुगनी तेज़ी से होगी, आपके बालों का झड़ना रुक जाएगा, साथ ही आपके बाल जो है नेचुरल शाइन, नेचुरली शाइन करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।